Hello everyone, myself doctor Pulkit sharma. तो जैसे कि आपको पता है, एनटीए ने 23 लाख स्टूडेंट का रिजल्ट जारी कर दिया है। सेंटर वाइज और सिटी वाइज उन्होंने स्कोर बता दिया है, किस सेंटर पे से और किस सिटी में से बच्चों का स्कोर किस तरीके का रहा। ठीक है, कितने स्टूडेंट 700 प्लस है, कितने स्टूडेंट 650 प्लस हैं, सेंटर वाइज और सिटी वाइज आपने देख लिया होगा। अब अपन बात करते हैं, ये जो डाटा एनटीए ने पब्लिश करा है इसके बाद में आपके RENEET के चांसेस बन रहे हैं क्या? क्या डाटा में कोई एबनॉर्मलिटी है जिसके बेसिस पे Supreme Court में चीज़ें रख के RENEET के फेवर में चीज़ें जा सकती है क्या, इसके बारे में बात करेंगे। या फिर डाटा में कोई एबनॉर्मलिटीज़ नहीं है जिसके बेसिस पे आपके नो RENEET के चांसेस बढ़ रहे हैं। तो आज के इस वीडियो में डिटेल में एनालिसिस करेंगे। और जो डाटा में कुछ ऐसे सेंटर्स हैं जहाँ पे बच्चों का परफॉर्मेंस काफ़ी ज़्यादा अच्छा रहा है, तो वहाँ पे जो एलिगेशन लग रहे हैं कि शायद यहाँ पे चीटिंग हुई होगी या फिर पेपर लीक हुआ होगा, तो उन एलिगेशंस के बारे में भी बात करेंगे, उन सेंटर्स पे किस तरीके का परफॉर्मेंस है और वहाँ पे क्या रीज़न हो सकता है और एक्चुअल में वहाँ पे चीटिंग हुई है या फिर कोई डिफरेंट रीज़न है, उसके बारे में आज के इस वीडियो में बात करेंगे। ठीक है, तो वीडियो इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, वीडियो पूरा देखिएगा, है ना। तो सबसे पहले मैं डायरेक्टली आ जाता हूँ राजकोट वाले इशू पे। ठीक है, राजकोट का एक सेंटर है जिसपे से काफ़ी ज़्यादा बच्चों ने 700 प्लस स्कोर करा है, काफ़ी ज़्यादा बच्चों ने 650 प्लस स्कोर करा है। सबसे पहले मैं आपको राजकोट के बारे में बता देता हूँ। एनटीए ने जो एफिडेविट फाइल करा था उसमें राजकोट का मेंशन था। ठीक है, एनटीए का जो एफिडेविट Supreme Court में उन्होंने फाइल करा था उसमें राजकोट का मेंशन था कि सबसे ज़्यादा टॉपर इस सिटी से है। अगर मैं बात करूं 2023 के रिजल्ट की, तो 2023 के रिजल्ट में जो सबसे ज़्यादा टॉपर थे वो आपके राजकोट से ही थे और सेम सेंटर कोड है, आप देख सकते हो। ठीक है, आपका 220701, जिसमें से इस बार लग रहा है एलिगेशन कि यहाँ पे इतने ज़्यादा बच्चे क्यों आ गए। तो पिछले साल भी 2023 में टॉप 1000 में 11 स्टूडेंट्स सेम सेंटर से थे। ठीक है, और इस साल टॉप 5000 की अगर मैं बात करूं 2024 की, तो राजकोट का वही सेम सेंटर 220701, यहाँ पे टॉप 5000 में 29 स्टूडेंट है। और पिछले साल इसी सेम सेंटर से 220701, इसमें 37 स्टूडेंट आपके पिछले साल थे टॉप 5000 में। तो इस साल राजकोट के उस सेंटर की परफॉर्मेंस नीचे की तरफ आ गई है। ठीक है, पिछले साल यहाँ पे राजकोट के सेम सेंटर से, जिस सेंटर पे अभी एलिगेशन लग रहे हैं उसमें से आपके 37 स्टूडेंट थे टॉप 5000 के अंदर। अभी इस साल 37 की जगह 29 स्टूडेंट है। ठीक है, और अगर मैं बात करूं टॉप 60,000 में, तो इस साल सेम सेंटर पे टॉप 60,000 में 190 स्टूडेंट राजकोट के सेम सेंटर कोड पे, जिसका सेंटर कोड आपको पता है 220701, ये सेंटर कोड है। ठीक है, ये एक तो सेंटर बड़ा है, सबसे पहली चीज़ तो आपको ये समझनी है। यहाँ पे आपका उन्नीस सौ अड़सठ, one thousand nine hundred and sixty eight students का सेंटर था। ठीक है, काफ़ी बड़ा सेंटर था, काफ़ी ज़्यादा संख्या में बच्चे यहाँ पे अपीयर हुए जिन्होंने एग्जाम दिया इस सेंटर पे। अब मैं इसको कंपेयर करता हूँ, देखो और किसी सेंटर से और किसी सिटी के कोई दूसरे सेंटर से। तो मैंने रैंडमली सीकर का एक स्कूल उठाया, सीकर का एक सेंटर उठाया जहां पे 502 बच्चे अपीयर हुए इस सेंटर पे, सीकर का डीएवी पब्लिक स्कूल। ठीक है, इसमें 650 प्लस कितने स्टूडेंट थे, 52 स्टूडेंट्स का स्कोर 650 प्लस था। तो अगर अब मैं परसेंटेज की बात करूं तो 52 स्टूडेंट थे जिनका 650 प्लस स्कोर था, टोटल 502 अपीयर हुए। तो परसेंटेज वाइज अगर मैं बात करूं तो ये परसेंटेज निकल के आता है 10.35, ठीक है, 10.35% निकल के आता है सीकर के डीएवी पब्लिक स्कूल का, जहाँ पे कितने बच्चों ने 650 से अच्छा स्कोर करा, 650 से ज़्यादा स्कोर करा। अब मैं इस सेंटर पे आ जाता हूँ राजकोट के जिस सेंटर पे एलिगेशन लग रहे हैं, ठीक है। राजकोट के इस सेंटर में कितने बच्चे अपीयर हुए थे, 1968। कितने बच्चों के 650 प्लस है, तो 115 बच्चों के हैं। अगर मैं परसेंटेज निकालूं 650 प्लस तो वो निकल के आता है 5.84। तो राजकोट के इस सेंटर से डबल परफॉर्मेंस आप देखोगे, कंट्रीब्यूशन अगर देखोगे परसेंटेज वाइज तो वो सीकर के एक सेंटर का है। सीकर का मैंने ये सेंटर रेंडमली पिक करा था। तो आप ये देखो कि रीज़न ये हो सकता है कि यहाँ पे ज़्यादा बच्चों का सेंटर आया है, पहला इंपॉर्टेंट चीज़, इस वजह से कंट्रीब्यूशन भी ज़्यादा है। अब जो इसके बाद में जो दूसरी चीज़ है वो ये है कि कुछ सेंटर्स पे से एबनॉर्मली कुछ ज़्यादा बच्चे हैं 700 प्लस, जैसे किसी सेंटर पे से 5 स्टूडेंट आ गए। अभी मैं राजकोट के जिस सेंटर की बात कर रहा था वहाँ से 12 बच्चे हैं जिनका स्कोर 700 प्लस है। इस वाले सेंटर पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स भी ज़्यादा अपीयर हुए थे, 1968 स्टूडेंट अपीयर हुए थे। तो आप रेशो में देखोगे तो कुछ सेंटर्स पे जहाँ पे 300, 400, 500, 600 स्टूडेंट्स थे वहाँ पे भी 2, 3, 4 बच्चे आए हैं जिनका स्कोर 700 प्लस आया है। तो ऐसे में आप परसेंटेज वाइज देखोगे तो 1968 स्टूडेंट अगर हैं तो उस रेशो में 12 बच्चे आना एबनॉर्मली नहीं दिखता है अगर आप परसेंटेज वाइज देखोगे तो। अब देखो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ जो आपको समझनी है, आप इस चीज़ को ये मत समझो कि 700 से ऊपर कितने बच्चे हैं, आप ये चीज़ समझो कि इस बार 700 नंबर पे 2200 ऑल इंडिया रैंक है, ठीक है, 2200 ऑल इंडिया रैंक है इस बार 700 मार्क्स पे। 700 मार्क्स की वो वैल्यू नहीं रही जो पिछले साल थी, ठीक है। पिछले साल के हिसाब से आप देखोगे कि अरे 700 से ऊपर कितने सारे बच्चे आ गए, आप ये मत देखो 700 से ऊपर कितने बच्चे आए, आप ये देखो कि 2200 ऑल इंडिया रैंक के अंदर कितने बच्चे आए उस स्पेसिफिक सेंटर से। तो 700 नंबर पे आपकी 2200 ऑल इंडिया रैंक है और टोटल आपको पता है कितने सेंटर्स हैं इंडिया के अंदर, 4750। तो कुछ सेंटर पे से काफी ज्यादा संख्या में ऐसे सेंटर्स हैं जहां पे कोई भी बच्चा नहीं है, ठीक है, जिसका स्कोर 700 से ऊपर है। क्योंकि हर स्टेट और हर सिटी का परफॉर्मेंस अलग तरीके का होता है, आप इस तरीके से एक्सपेक्ट नहीं कर सकते कि 2200 बच्चे हैं और 4750 सेंटर है ना, तो इसमें इस तरीके से बच्चे होंगे, किसी एक सेंटर पे से एक बच्चा आ गया 700 प्लस, फिर जीरो, फिर एक, फिर जीरो, फिर एक, फिर जीरो, ठीक है। तो हर दो सेंटर में से एक बच्चा आएगा जिसका स्कोर 700 प्लस होगा, फिर जाके ये लगभग 2200-2300 बच्चे होंगे। इस तरीके से नहीं होता ना, ये डिस्ट्रीब्यूशन इस तरीके से होता है, काफ़ी सेंटर से जीरो है, काफ़ी से 3-4 हैं, काफ़ी से 5-6 हैं, कुछ सेंटर्स पे जहाँ पे ज़्यादा बच्चे हैं वहाँ पे 12 बच्चे भी हैं। और पिछले साल भी आपके राजकोट का परफॉर्मेंस मैंने आपको दिखाया, वहाँ पे काफ़ी ज़्यादा ऐसे स्टूडेंट थे जिनकी रैंक टॉप 5000 में थी, ठीक है। राजकोट का अगर मैं कंट्रीब्यूशन मानूँ अभी भी तो राजकोट के 12 स्टूडेंट हैं जिनका स्कोर 700 प्लस है उस स्पेसिफिक सेंटर पे, ठीक है। 2200 टोटल इंडिया के अंदर बच्चे हैं, इनफैक्ट इससे ज़्यादा ही है। तो परसेंटेज वाइज अगर मैं बात करूँ तो 0.54, ठीक है, 0.54 परसेंटेज है राजकोट के उस स्पेसिफिक सेंटर का, ठीक है, 1% भी नहीं हुआ है पूरा।
और सबसे इंपॉर्टेंट चीज़, अगर आपको लगता है कि पेपर में गड़बड़ी की वजह से ऐसा हुआ है, हर जगह से बहुत सारे बच्चों ने अच्छा स्कोर करा है, तो इस डाटा से आपको पता नहीं लग पाएगा कौन सा स्टूडेंट जेन्युइन है और कौन सा स्टूडेंट चीटिंग की वजह से अच्छा स्कोर कर रहा है। अगर मैं RENEET और नो RENEET की बात करूं तो मैं आपको पहले ही बता चुका था डाटा के बेसिस पे ये डिसाइड नहीं होगा। आईआईटी मद्रास की जब रिपोर्ट आई थी तो काफ़ी ज़्यादा बच्चे खुश थे नो RENEET वाले कि अब तो आईआईटी मद्रास ने बोल दिया है तो अब तो बिल्कुल भी RENEET होने के चांसेस नहीं है। तब भी, भी मैंने आपको समझाया था ये डाटा 24 लाख बच्चों का होता है, इसमें आप किस तरीके से उसको एनालिसिस करते हैं, कहाँ पे आप गड़बड़ निकालना चाहते हैं या फिर कहाँ पे आप रेड फ्लैग दिखाना चाहते हैं, वो आप दिखा सकते हैं। डाटा को कैसे भी एनालिसिस कर सकते हैं आप डाटा का। इतना ब्रॉड लेवल पे डाटा है तो आपको एग्जैक्टली फिर भी नहीं पता चलेगा कि कौन सा चीटिंग से आया बच्चा, कौन सा जेन्युइनली आया है, उसको आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे, चाहे आप सेंटर वाइज रिजल्ट निकाल लो या सिटी वाइज रिजल्ट निकाल लो। मैंने आपको ये रिजल्ट आने से दो दिन पहले ही बता दिया था, ठीक है। अब रिजल्ट में क्या एबनॉर्मलिटीज़ हैं आप स्पेसिफिक मेंशन नहीं कर पाओगे, तो जब तक स्पेसिफिक मेंशन नहीं होंगी तब तक आप इस पे, इस वाली चीज़ के ऊपर आपका RENEET होने के चांसेस बिल्कुल भी नहीं है। चाहे आईआईटी मद्रास की रिपोर्ट से आप जो खुश हो रहे थे, जो नो RENEET को फेवर कर रहे थे वो, और अभी जो रिजल्ट में कुछ कमियां निकाल के एबनॉर्मली हाई बता रहे हैं और जो आपको बोल रहे हैं कि RENEET हो जाएगा अब इन गड़बड़ियों को देख के, तो ये भी नहीं होने वाला, क्योंकि गड़बड़ी एविडेंस आपके पास नहीं है। एविडेंस के बेसिस पे वहाँ पे काम होता है, ना कि एलिगेशन के बेसिस पे। क्योंकि इस रिजल्ट में आप आइडेंटिफाई नहीं कर पाओगे ना। मान लो किसी सेंटर पे 700 प्लस एक ही बच्चा है और आपके हिसाब से अगर चीटिंग हुई है तो क्या पता वो एक बच्चा ही हो, पर आप इस वजह से फोकस नहीं कर रहे हो सेंटर पे क्योंकि एक ही बच्चा है, एक बच्चा तो आ ही गया होगा नॉर्मली, क्या पता वो ही चीटर हो। और किसी सेंटर पे 700 प्लस 12 बच्चे हैं और क्या पता वो इस वजह से आए हों कि वहाँ पे नंबर ऑफ स्टूडेंट्स ही ज़्यादा अपीयर हुए थे, या फिर नेचुरली वहाँ पे उस सेंटर की परफॉर्मेंस अच्छी थी। वहाँ पे इस चीज़ को पूरा प्रॉपर तरीके से आइडेंटिफाई नहीं कर सकते। आप एलिगेशन जरूर लगा सकते हो पर एविडेंस इस डाटा से आपको नहीं मिलेगा। ये मैं आपको इंपॉर्टेंट समझाना चाह रहा हूँ। तो जो आपका RENEET का जो केस है ना, यदि होगा भी तो वो सिर्फ पटना और हजारीबाग वाले केस के पेपर लीक वाले केस के बेसिस पे ही डिसाइड होगा, डाटा में कोई गड़बड़ के बेसिस पे डिसाइड नहीं होगा। ये चीज़ आपको समझनी है। इसके अलावा आपकी 22 जुलाई को हियरिंग है और उसके अलावा अगर आप काउंसलिंग कराना चाहते हैं तो आप इस नंबर पे Whatsapp पे मैसेज कर दीजिएगा। अगर आप काउंसलिंग कराना चाहते हैं Telegram Channel को जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। Telegram Channel का नाम NEET INFO है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, वहाँ पे जाके आप Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा तो वीडियो को लाइक करके चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में RENEET और नो RENEET करने से डिसीजन नहीं आएगा, आप अपना ओपिनियन रखिएगा, आपको क्या लगता है। आप चाहे RENEET को फेवर कर रहे हो या अपोज कर रहे हो, आप अपना एक ऑनेस्ट ओपिनियन रखिएगा रादर देन एक दूसरे से फाइट करने के, क्योंकि फाइट करने से कोई फाइनल आउटपुट निकलेगा नहीं। आपको जो चीज़ बताई आपको जेन्युइन लग रही है तो वो बताइएगा, और आपको कोई चीज़ जिससे आप डिसएग्री है तो वो भी आप कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। Thanks for watching the video, मिलते हैं किसी अगले वीडियो में, बाय।